Singrauli Bharat के मध्य प्रदेश प्रांत में स्थित एक प्रमुख शहर है, जिसे चौबीस मई दो हज़ार आठ को सिंधी जिले से अलग करके नया जिला बनाया गया था। यह मध्य प्रदेश का पचासवां जिला है जो रीवा संभाग में आता है। यह प्राकृतिक और खनिज संसाधनों से संपन्न एक क्षेत्र है। दोस्तों, वैसे तो हर जगह की अपनी एक पहचान होती है, खासियत और खूबी होती है, मगर Singrauli जिले की पहचान समूचे देश में ऊर्जाधानी के रूप में की जाती है। यहाँ कोयले का अपार भंडार है, पानी का अथाह सागर है। इस स्थिति में यहाँ ऊर्जा पैदा होना स्वाभाविक है। इसी कारण इसे भारत की ऊर्जा राजधानी या ऊर्जांचल नाम दिया गया है। दोस्तों, इस शहर को ऋषि श्रृंगी के नाम पर प्राचीन काल में श्रृंगावली के नाम से जाना जाता था। उस समय यह क्षेत्र घने जंगलों और दुर्गम इलाकों से ढंका हुआ था। दोस्तों, यह शहर लगभग छप्पन सौ पचहत्तर वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है, जो क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का अट्ठाईसवां शहर है और इस जिले का मुख्यालय बैढ़न में है। यहाँ पर बरिगवां में हिंडाल्को का कारखाना भी है, जो एल्यूमिनियम का उत्पादन करता है। और इस शहर में भारत की सबसे बड़ी विद्युत संयंत्र कंपनी एन टी पी सी भी स्थित है। फ्रेंड, बैढ़न से बत्तीस किलोमीटर की दूरी पर माडा तहसील में सातवीं और आठवीं शताब्दी की कलात्मक रूप से नक्काशीदार रॉक कट गुफाएं देखी जा सकती हैं। प्रसिद्ध गुफाओं में गणेश माडा, विवाह माडा, शंकर माडा, जलजलिया और रावण माडा शामिल हैं। ये गुफाएं रॉक कट वास्तुकला के सुंदर उदाहरण हैं। दोस्तों, अगर बात करें इस शहर की जनसंख्या की तो दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार Singrauli की जनसंख्या ग्यारह लाख के लगभग है। महिला पुरुष अनुपात यहाँ पर आठ सौ सोलह महिलाएं प्रति एक हजार पुरुषों पर है। दोस्तों, Singrauli जिले का इतिहास वैसे तो नया है, परंतु जिस भूभाग में यह स्थित है उसका इतिहास बहुत प्राचीन है। अंग्रेजों के आने से पहले Singrauli जिला वर्तमान उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले के दक्षिणी भाग में आता था। जब देशी रियासतों का उदय हुआ तो Singrauli का भूभाग रीवा रियासत का अंग बना गया और जब भारत देश स्वतंत्र हुआ तो जैसे रीवा मध्य प्रदेश में मिल गया, वैसे ही Singrauli भी मध्य प्रदेश का अंग बन गया। दोस्तों, Singrauli जिले की सीमा उत्तर पूर्व में उत्तर प्रदेश राज्य, दक्षिण में छत्तीसगढ़ राज्य और पश्चिम में मध्य प्रदेश के सिंधी जिले के साथ लगती है। Singrauli भोपाल से छह सौ सत्तानवे किलोमीटर दूर है और भारत की राजधानी दिल्ली से नौ सौ इक्यासी किलोमीटर दूर राष्ट्रीय राजमार्ग उन्नीस पर है। फ्रेंड, इस शहर का प्रशासनिक विभाजन उपमंडल, ब्लॉक और तहसील में किया गया है। इनके मुख्य अधिकारी S D M, B D O और तहसीलदार होते हैं। और इस शहर की साक्षरता बासठ पॉइंट तीन छह परसेंट है। दोस्तों, इस शहर में कई सारे दर्शनीय व खूबसूरत टूरिस्ट पैलेस भी मौजूद है, जैसे रिहंद बांध या गोविंद बल्लभ पंत सागर। रिहंद बांध Singrauli शहर में घूमने का एक मुख्य स्थल है। रिहंद बांध एक बहुत बड़ा जलाशय है यह बांध उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की सीमा पर स्थित है। यह बांध चारों तरफ से सुंदर पहाड़ियों से घिरा हुआ है। बरसात में यहाँ पर बहुत सारे लोग घूमने के लिए आते हैं। बांध के किनारे बहुत सारे दर्शनीय स्थल भी देखने के लिए मिलते हैं। मां ज्वालामुखी मंदिर शक्तिनगर। Singrauli सोनभद्र शक्तिनगर क्षेत्र में स्थित ज्वाला देवी मंदिर सबसे पुराने मंदिरों में से एक है। यह शक्तिनगर स्थित ज्वालामुखी देवी का मंदिर है। यहाँ हमेशा ही भक्तों का तांता लगा ही रहता है। मां ज्वालामुखी मंदिर के समीप प्रत्येक वर्ष राम नवमी का मेला लगता है, जहां भारी संख्या में लोग शामिल होते हैं। Sanjay national park Singrauli. Sanjay national park Singrauli शहर में स्थित एक मुख्य स्थल है। संजय नेशनल पार्क एक राष्ट्रीय उद्यान है। इस पार्क में बहुत सारे जीव जंतु और पौधों की बहुत सारी प्रजातियां देखने के लिए मिलती है। यहाँ पर बाघ और अन्य जंगली जानवर देख सकते हैं। यहाँ पर आप सफारी का मजा ले सकते हैं। यहाँ पर आपको घने जंगल, खूबसूरत मैदान, नदियां, पहाड़, चट्टान देखने के लिए मिलेगी। हनुमान मंदिर झिंगुरदाहा। झिंगुरदाहा का हनुमान मंदिर एक प्रमुख धार्मिक स्थल है। यह Singrauli शहर में स्थित है। यहाँ चारों तरफ खूबसूरत घाटियां और पहाड़ियां हैं। हनुमान जी का मंदिर बहुत सुंदर है और मंदिर का डिजाइन भी बहुत सुंदर है। यह मंदिर एक पिकनिक स्थल है। इस मंदिर में आकर आप घूम सकते हैं। इसके अलावा भी जैसे चिल्का लेक पार्क शक्तिनगर, दुर्घट मंदिर Singrauli, माडा की गुफाएं Singrauli, विंध्यानगर लेक पार्क आदि कई सारे खूबसूरत टूरिस्ट पैलेस मौजूद हैं। पर आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।